Welcome to our channel Fantasy Fortune इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं Punjab Kings vs Royal Challengers Bangalore IPL मैच जो ही खेला जाएगा D.Y. Stadium Sports Academy Mumbai में क्या हो सकती है Possible Playing 11 कौन से Main Player ये मैच मिस करने वाले है क्या रहा RCB का Practice Match का Results Small League की टीम क्या रहने वाली है Grand League के लिए Best Captain Choice कौन होने वाली है पूरी वीडियो देखेगा मज़ा आने वाला है बात करते हैं वेन्यू की D.Y. Partal Stadium में माच होने वाला है Mumbai में यहाँ पढ़ना मैच जो है वो काफी पहले के टाइम पर होते थे मतलब 2008, 2010, 2010 का Final यहाँ पर हुआ था यहाँ पर बहुत पहले IPL के मैच इस होते से तो फिर उसके बाद काफी टाइम बाद अब इस ग्राउंड पर वापसी हो रही है तो यहाँ पर Red Soil का विकेट रहता है और जो Fast Polers है उन्हें अच्छी Bounce यहाँ पर मिल जाती है और Average जो First Inix Score है वो बहुत जादा नहीं है 143 रंक का ही है और Highest Score जो है दिल्ली ने बनाया हुआ है 190 और Lowest Score जो है वो Decken Charger ने बनाया था 82 पे वो All Out हो गई थी लेकिन यह जो Record है काफी पहले के हैं काफी Recent Times में बहुत जादा मैच इस हुए ही नहीं है तो आप मुझे लगता है क्योंकि Fresh Wicket होगा और यहाँ पर काफी मैच इस Season होने वाले हैं तो आपको जो Pitch Curator है वो एक अच्छा Wicket तयार करके देगा क्योंकि बार-बार जो है फिर Wicket को तयार करने में तूटता भी है जब लगतार मैच इस महाँ पर होते हैं तो मुझे लगता है कि 143 से तो ज़्यादा बनने चाहिए इस मैच में 160-170 अनका स्कोर हम एकस्पेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ चाहिए यह हमारे टेलीग्राम चैनल है फेंटसी फॉर्चून के नाम से है लिंक डिस्क्रिप्शन में है साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन ही पिन कर दूँगा उसी के थूँ जुड़िये का सर्च करके मच जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफ़ी सारे हमारे नाम के शिकरदवन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे मयंक अगरवाल के साथ यहाँ पर प्रब सिमरन जो है वो वंड़ाउन आ सकते हैं टीम चाहे इस उनकी जगा राजा पक्षा को भी खिला सकती है या फिर राजा पक्षा और प्रब सिमरन दोनों को भी खिला सकती है फिर लियाम लिविंग स्टोन है शारुक खान है ओडियन समित है हरफीज बरार है संदीब शर्मा अर्शदीब सिंग राहुल चहर और यहाँ पर रबाड़ा का बता दूँ की जो रबाड़ा है वो-bubble-to bubble transfer अगर उन्हें मिल जाता है क्योंकि वो और इंटरनाशनल सिरीज से ही आ रहे है तो अगर bubble-to bubble transfer उन्हें मिल जाता है सो वे match खेल सकते हैं अगले match से आपको देखने को मिलेंगे तो अगर Rabada नहीं खेलते तो Benny Howell को खिलाया जा सकता है जो कि एक All-Rounder है या टीम चाहे तो फिर राजा पक्षा को भी खिला सकती है ठीक है ये चीज़ का ध्यान रखना है बात करते हैं Royal Challenger Bangalore की तो यहाँ पर Glenn Maxwell जो है वो अवेलिबल नहीं है Fab Duplaces Open करते ह пох runners आ जाएंगे यहाँ पर विराटखोली ओपन कर सकते हैं लेकिन नहीं पर अनु जरावत के चांसे लग रहे हैं कि वो पर ट्राइ किया हुआ है तो टीम चाहें तो उनको भी ट्राइ कर सकती है as a floater options की बात कर लें तो फिनेलन एक option है और सुयश प्रभुदेसाई एक option है जोनोंने practice match में तफाई मचाई है 1% selection है इनके बारे में बताऊंगा इंटरस्टिंग facts की बात करें तो यहां पर head to head में पंजाब ने जो है 13 match जीते हैं और RCB ने जीते हैं और RCB ने जीते हैं तहीरा match most runs की बात करें तो क्यूंकि teams में काफी जाला बदलाव हो चुके हैं दोनों team में तो बहुत जाला data नहीं है तो यहां पर most runs तो विराट कोली definitely होगा तो यहां पर 741 runs विराट कोली के हैं और यहां पर अगरवाल के जो है 203 run है most wickets की बात करें तो यहां पर संदीव शर्मा के 16 और हरिशल पटेल के 6 हैं बात कर लेते हैं कुछ interesting match-up की so david willy ने जो है शिकरदवन को 4 बार out कर चुके हैं तो यह एक अच्छा match-up है starting में बोल करते वे भी नज़र आ सकते हैं तो यह एक अच्छा match-up बन जाता है और संदीव शर्मा का तो मुझे लगता है और हर को ही जानता है संदीव जो शर्मा है यह बड़ी मच्छी फसाता है विराट को 7 बार out कर चुका है और डुपलेस इसको भी ना इसने 2 बार out किया और अगर starting में swing मिल गी ना संदीव शर्मा किसी भी प्लेयर को तंग कर सकता है और इनके record यह ही है कभी भी देखना कि बड़े प्लेयर को इन यह out कर जाते है तो यह एक interesting fact है RCB का एक practice match हुआ था वो हुआ था टीम फैब डुपलेस वरसे टीम हर्शल के बीच में तो डुपलेस की टीम ने 215 बनाए थे जिसमें डुपलेस ने 76 बनाए थे 40 बोल में तेल ने 3 विकेट निकाले थे और करन शर्मा ने 2 फिर बात कर लेते हैं टीम हर्शल की जिन्होंने 213 बनाए थे सुयष प्रभुदेसाई ने 87 बनाए थे और सिर्फ 46 बोलों में अगर यह खेलते वे नजर आ जाए ना भाई यह काफी अच्छी game changer pick आपके लिए बन सकती है क्योंकि selection ही ने इनका 1% selection है Grand League के लिए बहुत अच्छी pick बन जाएगी यहाँ पर दिनेश कार्तिक हैं जिन्होंने 49 बनाए थे सिर्फ 21 बोल में सो अब A.B. Develiers नहीं है सो kind of वो वाला जो रोल है वो दिनेश कार्तिक के पास आएगा सो टीम के लिए important बन जाएंगे डेवि अच्छा इनका जो है openers है यहाँ पर शिखरदवन है और मयंक अगरवाल है शिखरदवन चाहेंगे यह वाला IPL जो है उनका काफी अच्छा जाए ताकि World T20 में भी वो उनका नाम जो है consider किया जाए तो शिखरदवन के लिए काफी important यह IPL देने वाला है important choice है important player है और captain wise captain की अच्छी choice बन जाएगी especially पहले batting करते हुए chasing में जो है विली नहीं ने इस चारो बार जो आउट किया है वो chasing में किया हुआ है तो इस चीज का ध्यान दखना है मयंक अगरवाल टीम के captain है और आपकी small league के भी captain हो सकते है क्योई काफी अच्छे player है और अच्छे runs बनाते है एक important captain wise captain की choice बन सकते है यहाँ पर प्रभ सिम्रन है आपर जो यह थोड़ा attacking cricket खेलते है प्लस यह wicket keeping आपको करके दे देंगे आपके लिए decent pick बन सकते है क्योंकि जो भी options available है wicket keeping section में वो shorty pick वाले नहीं है कोई किसी को लेगा कोई किसी को लेगा प्रभ सिम्रन का यह है कि one down बैटिंग करेंगे प्लस अगर खेलते हैं प्लस wicket keeping कर सकते हैं सो एक decent pick आपके लिए बन सकती है यह अच्छे runs करते हैं domestic में और shots लगाते हैं सो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है लियाम livingstone है बहुत तगड़े खिलाडी मुझे काफी पसंद है बैटिंग से बहुत लंब करेंगे वहां पर भी कोई खास performance इनकी नहीं रही थी लेकिन अगर वैसे नाम के हिसाफ से देखा जाए तो बहुत तगड़े की लाड़ी हैं काफी लोग इने captain wise captain भी करेंगे आप भी कर सकते हैं मुझे यह बहुत अच्छा है लेकिन सिर्फ यह है कि IPL में performance उतनी अच्छ कर सकते हैं करेंगे और काफी अच्छी recent formula की रही है और काफी important player रहे हैं यह kings 11 पंजाब के लिए और पंजाब kings के लिए of course सो आपके लिए differential player बन सकते हैं audience smith की बात करें यह player important रहेगा पंजाब के लिए यह ऐसा खिलाड़ी है जो आपको grand league तक win करा सकता है क्योंकि इसके उपर जादा लोग ध्यान नहीं देंगे लेकिन जो लोग अगर आप cricket को follow करते हैं सो audience smith के बारे में बता दूं यह bowling करते ह हैं गंदी सी मतलब गंदी सी in the sense कभी इधर कभी यूदर लाइन दिनकी नहीं है लेकिन यह wickets जब जब इने use करते हैं मतलब तो यह wickets ले जाते हैं और आपको क्या चाहिए wickets और इनकी batting बहुत solid है लंबे छक्के लगाते हैं और ऐसा खिलाड़ी है जो हर bowl पे छक्का हर प्रीज बरार की बात करें सो लोवर ओडर वे बैटिंग भी करके दे देंगे प्लस यह आपके लिए एक अच्छा spinner है लास्ट यह अगर आपको याद हो सो यहां पर आर सी बीके अगेंस काफी अच्छी नहीं परफॉर्मेंस भी दी थी तो एक डिफरेंशल खिलाड़ी आपके लिए बन सकते हैं संदीब शर्मा की बात करें सेलेक्शन काफी कम है लेकिन अगें आप देख सकते हो मैच अप जो है वो काफी अच्छा रहा है इनका यहापर डूप्लेसिस को भी तंग कर सकते हैं प्लस यहाँ पर विराट कोली का विकेट साथ बार ले चुके हैं तो राहुल चाहार वन अव दा बेस्ट स्पिनर मुझे लगते हैं लेग स्पिनर मुझे काफी अच्छे लगता है यह इनके पास और यह किसी भी मैच में तीन चार विकेट भी निकाल सकते हैं लेकिन सामने की टीम में यहाँ पर जो है लेफ्टी बैट्समें है अगर आप अच्छे प्लेयर हैं आपके लिए अच्छी ट्रमकार्ट फिक साबित हो सकते हैं यहाँ पर रबाड़ा है अगर खेलते हैं तो आपकी टीम में होने चाहिए कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो लेकिन अगर रबाड़ा अवेलेबल नहीं होते क्योंकि कॉरंटीन में हैं अभी तो अगर बबल टूब वे ट्रांसफर मिलता है सिर्फ तभी खेलेंगे तो यहाँ पर अदरवाइस बैनी हावल खेल सकते हैं जो आपको थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बोलिंग आपको करके दे देंगे इवन राजा पक्षा को खिला जा सकता है औ वन और सेकंड डाउन तक खेलने को देखने को मिल सकते हैं अगर वन डाउन खेलते हैं और विकेट कीपिंग कर रहे हैं सपोस करो टीम प्रब सिम्रन की जगा यहाँ पर राजा पक्षा को खिला ले ठीक है तो उस केस में और फिर इंडिया का यहाँ पर इशान पॉरल खेल सकता है जो काफी अच्छा फास्ट बोलर है ठीक है तो यहाँ पर अगर वन डाउन बैटिंग करते हैं प्लस विकेट कीपिंग कर रहे हैं सो एक इंपॉर्टेंट चोईस बन जाएगी जो आपको स्मॉल लीग वन साइडिड विन भी करवा सकता है डैथ बोलिंग की बात कर हैं सो ओपनर्स दोनों इंपॉर्टेंट है धवन और अगरवाल यहाँ पर लिविंग स्टोन है अर्शदीव सिंग रबाड़ा और राहुल चाहर जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं बात कर लेते हैं रोयल चैलेंज है बैंगलोर की सो फैब डुप्लेस कल के मैच में एक अच्छी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चोइस रहेंगे अनुज रावत की बात करें मैं इसको परसनली जानता हूँ और बहुत खोशों मैं इसके लिए आर कि इतना अच्छी तीन करोड की प्लस की बोली लग चाहता हूं की अच्छी अच्छी पर्फॉर्मेंस दे और यह चक्के बहुत लंबे लगा लेता है लेकिन विकेट कीपिंग नहीं करेगा और कुछ मैचे में जो है विकेट थ्रो भी कर सकता है यह चीज है लेकिन प्लेयर में इनमें टैलेंट काफी और शॉट्स है इनके पास प्रेक्टिस मैच में भी अगर आप देखो यूट्यूग पर अवेलेबल है अगर आप वो देखते हो सो काफी अच्छे शॉट्स इनों ने लगाए थे तो एक आपके लिए अच्छा डिफ्रेंशल प्लेयर विकेट कीपिंग सेक्शन में बन सकता है विराट कोली है विराट कोली अगर विराट कोली देखा जाए तो आपके लिए किसी भी टीम के लेकिन रीसेंट फॉर्म इनका अच्छा नहीं रहा है और क्रेडिट का इशू आएगा इस मैच में ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टेंशिप चोईस रहेगी आपके लिए क् काफी लोग जो है इनको ड्रॉप करके चलेंगे तो उसके इसमें आपके लिए एक अच्छी चोईस बन जाती है और लेकिन टीम अगर पहले बैटिंग कर रही है तो विराट कोली एक अच्छी पिक बन सकने है इस्पेशली यहाँ पर पंजाब का बॉलिंग अटैक अगर बाड़ा नहीं होते ना थोड़ा वीक नजर आ रहा है तो यहाँ पर रन कर सकते हैं विराट कोली एक अच्छी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं मैपाल लोम रोड की बात करें छोटा गेल इनको कहा जाता है और यह प्लेयर इंपोर्टेंट है मतलब यह आपके लिए छुपर लिग और ग्रेंड लिग दोनों में दिनेश कार्थिक की बात करें दिनेश कार्थिक मुझे लगता है केके आर से जादा ना यहाँ पर यह काफी इंपोर्टेंट बन जाएंगे क्योंकि यह फिनिशिंग का रोल अदा करेंगे वहाँ पर रसल थे और मॉर्गन भी थे लेक में छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं हर बोल पर ट्राइ करते हैं और अच्छा खिलाडी भी है ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी चोइस बन जाएगी अगर आपको लगता है पंजाब वन साइड़िड विन कर रही है मतलब की यह मैच और स्टार्टिंग में वि हिंदू हसरंगा की बात करें तो अगर इनकी इंटरनाशनल परफॉर्मेंस देखी जाए तो लाजवाब आँख बंद करके कैप्टन बनाने वाली चॉइस है ठीक है लेकिन इनका लास्ट येर आईपील जो है वो बहुत अच्छा नहीं रहा था आईपील देखो एक अलग स्पिनर बन जाते हैं हसरंगा तो ये चीज इनके फेवर में जाएगी और आप देखना स्टार्टिंग के मैच इसका नहीं लेकिन जैसे जैसे टूर्णमेंट आगे प्रोग्रेस करेगा हसरंगा काफी एच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं ग्रैंड लीग के लिए आट को ली यूजवली बता देते हैं कि वन डाउन वो किसको खिला रहे हैं लास्ट टाइम भी उन्होंने बता दिया था तो शहवाज एमद अगर वन डाउन खेल रहे हैं तो इंपोर्टन बन जाएंगे लेकिन अगर नहीं खेल रहे और सामने क्योंकि लेफ्टी बैट्स में विकेट्स निकाल सकते हैं मुहमद सिराज की बात करें मुहमद सिराज ये कैसा खिलाडी है अगर आप इसको लगातार कैप्टन वाइस कैप्टन करते हो ग्रैंड लीग में ये आपको ग्रैंड लीग तक मिन कर आ सकता है क्योंकि लगातार टीम इन पे भरोसा दिखा र रहे हैं और अगर यहाँ पर जैसा विकेट है अगर वैसा ही बिहेव कर जाता है तो स्टार्टिंग में जो है न मुहम्मद सिराज तंग कर सकता है काफी अच्छी स्विंग के साथ विकेट निकाल सकता है स्टार्टिंग ओवर में तो ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं डेथ बोलिंग की बात करें तो यहाँ पर हर्शल पटेल है और मौमद सिराज है इंपोर्टन प्लेयर्स की बात करें फैब डुपलेस है यहाँ पर विराट कोली हसरंगा हर्शल पटेल और मौमद सिराज जो है टीम के लिए इंपोर्टन प्लेयर है पूरी भरमार है पूरी लिस्ट है काफी इस मैच में आप देखोगे हर किसी के अलग-अलग कॉम्बिनेशन बनके आएंगे क्योंकि यहाँ पर डुपलेस है धवन है मैंक अगरवाल है विराट कोली है यह चार प्लेयर काफी लोगों के होंगे फिर जो कुछ लोग है जो और राउंडर बनाना चाहेंगे वो लिविंग स्टॉन और यहाँ पर हसरंगा के साथ भी जाने वाले हैं लेकिन जो टॉप 3 रहेंगे वो यहाँ पर डुपलेस धवन काफी यह कॉंबिनेशन काफी होगा और अगरवाल भी काफी लोग कर सकते हैं ग्रैंड लीग की बात करें सो विराट कोली क्यों काफी लोग ड्रॉप करने वाले अजीव लगता है कि ग्रैंड लीग में आप कैप्टर मनाओ विर लुब्राइण स्मित आपके लिए काफी चोइस बन सकते हैं और नहीं वाइस कैप्टेन आप करोगी ना वैटर है क्योंकि यह आपको परफोर्मेंस दे सकते हैं और उसकेश में आप क्यों को ट्राय कर सकते हो मौमंध सिराज हैं जो कैप्टेन की अच्छी सब सकते हैं दिनेश कार्तिक अनुज रावत और प्रप्रप्रप्रम सिंग यहाँ पर अनुज का और प्रप्रप्रप्रम का सेलेक्शन बिल्कुल नहीं है लेकिन थोड़ा सा इनका भी बढ़ जाएगा especially जब लोग देखेंगे अगर अनुजरावत का especially बढ़ सकता है जब लोग देखेंगे कि ये open करें लेकिन अनुजरावत विकेट कीपिंग नहीं करेंगे विकेट कीपिंग करेंगे दिनेश कार्तिक तो ये भी देखकर चलना है तो मैंने अभी के लिए यहाँ पर दिनेश कार्तिक को रखा है अनुजरावत एक अच्छी पिक है ये अपने दिन पर अच्छी पिटाई कर सकते हैं ये ध्यान रखना है और यहाँ पर प्रप्सिम्रन है जो वन डाउन बैटिंग करेंगे और डीसेंट प्लेयर है यहाँ लेकिन मैंने अभी के लिए यहाँ पर दिनेश कार्तिक के साथ गया हूँ बैटिंग सेक्शन में यहाँ बात करें इस तो चार प्लेयर जो इंपॉर्टन है वो है बोलिंग भी कर लेते हैं सो इंपॉर्टेंट रहेंगे राजा पक्षा है खेलते हैं सो और स्पेशली अगर बंडाउन खेल रहे हैं यहाँ पर लेकिन अभी के लिए हम न allrounder session में शलते हैं क्योंभी क्रेट का इशू आने वाला है betting section में तो पहले allrounder section में शलते हैं यहाँ पर allrounder section में जो दो खिलाडी में लेकर जा रहा हूँ वो है Livingstone और हसरंगा दोनों ही important है देखते हैं दोनों इस season का कैसा रहता है तो दोनों के साथ में जा रहा हूँ यहाँ पर Maxwell है जो available नहीं है Benny Howell है जो खेल सकते हैं शाबाज एहमद है जो एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं Benny Howell भी आपके लिए अच्छा credit saver बन जाएगा रिशीद हमन है यह काफी experience हिमाचल के player है all-rounder बहुत अच्छे हैं अगर खेलते हैं सो बिल्कुल try कर सकते हो बहुत अच्छी performance इनकी हमेशा domestic season में रहती है यहाँ पर एक छुपा हुआ खिलाड़ी प्रभुदेशाई 1% selection है खेलता हुआ नजर आ जाए तो यह domestic में गुवा के लिए खेल रहा है और काफी अच्छी इनकी betting है और bowling भी कर लेते हैं पास्ट बोलिंग कर लेते हैं ठीक है तो आपको slow medium जो है वो कर लेंगे प्लस आपको यह टॉप ओडर मेर खेलते हुए दिख जाए ना आपके लिए गेम चेंजर पिक बन जाएगे और ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राइ कर लेना 87 रन बनाके आ रहे हैं प्रैक्टिस में आज में भी ठीक है बोलिंग सेक्शन में चलते हैं तो दो प्लियर जो होने चाहिए हर्शर पटेल और महम्मस सिराज यहाँ पर अर्शदीब भी इंपोर्टेंट हैं सो तीनो रहेंगे रबाड़ा खेलते हैं सो ओविस चॉइस बन जाएगी लेकिन अभी डाउट है सो इने अभी नहीं ले रहे हैं यहाँ पर मैं ओडियन स्मित के साथ जा रहा हूं क्योंकि मुझे और राउंडर का काम करके दे देंगे बैटिंग बोल हैं यहाँ पर हरप्रीद बरार छुपा रुसनम जो लास्ट येर रसी बीक अच्छा करके गया था सो बैटिंग से भी कॉंट्रिबूशन दे सकते हैं और यहाँ पर इशान पोरल अगर खेलते हैं काफी अच्छे फास्ट बोलर हैं इनको भी ट्राइक किया जा सकता है लेक चीज था इससी वज़े से मैंने पहले बोलिंग सेक्शन में आ गया था तो यहाँ पर हमें आप तीन प्ले लेने हैं आप यहाँ पर तीन में चार में से तीन प्लेयर आप लेके चल सकते हो डिफिरेंशल में आप लोम रोड या राजया पक्षा को भी consider कर सकते हो लेकिन तीन प्लेयर ले रहे हैं तो पहली पिक जो है मैं अपनी टीम में डुपलेसिस को लेकर जा रहा हूं अब यहां पर जो है मयंक अगरवाल हैं यहां पर आप चाहो तो मयंक को drop करके आप यहां पर तब भी आपको धवन और कोली में से एक को drop करना होगा यहां पर मयंक करवाल choice बन जाती है अब जो तीसरी pick है यह काफी हद तक game decide कर सकती है योगि दोनों ऐसे खिलाड़ी है जो काफी अच्छे आपको points दे सकते हैं ठीक है और बड़ी inning भी खेल सकते हैं तो यहां पर धवन और यहां फिराट को ली यह completely आपकी choice है मैं क्या करू यह complete decision आप करेगा क्यों क्रेट का यहां पर issue है तो यह बन रही है मेरी small league की team इसमें एक से दो change हो सकते हैं depending upon toss बात कर लेते हैं captain wise captain की यहां पर मैंने captain जो है वो बनाया है fab duplex इसको wise captain जो है मैंने यहां पर विराट कोली एक option है शिखरदवन है लिविंग स्टोन है हसरंगा है हर्चल पटेल हैं काफी options हैं काफी अलग-अलग इस match में जो है आप देखोगी combination captain wise captain के लेकिन मैंने आपर मयंक अगरवाल के साथ गया हूं दोनों captain को मैंने captain wise captain किया है तो यह बन रही है मेरी small league की team final team आपको telegram पर मिल जाएगी तो telegram पर जोड़ना ना भूलिएगा link description म है और साथ के साथ comment section पिन कर दूँगा और YouTube चैनल को subscribe करके bell icon दबा दीजिए जैसे वीडियो आएगी आपको notification मिल जाएगी grand league के लिए मैं अलग से वीडियो बना दूँगा अगर आपका support रहा और आपको चाहिए तो आप comment करके बता सकते हैं तो वो वीडियो में अलग से grand link की बना दूँगा उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी thank you guys